स्री शिवाय नमस्तु भ्याम अठरा मार्ष को है सोमबार और आप सभी को पता है कि होली आने वाली है जी हाँ मात्र आठ दिन सेश रहे गए होली आने के और होली के पहले पढ़ा है ये सुप सोमबार जो रंग भरा सोमबार है और रोमेणी नच्छतरे की दिन सोमबार आया है तो गुरुजी पंडे जी परदी मिश्रच द्वरा बता आएगा विशेश उपाये जो आप इस सोमबार करकर अपनी मनोकामना को पुरा कर सकते हैं देखिए आप ऐसा ना सोचे कि हमने तो उपाये कर लिए और हमारी मनोकामना भी तक पूरी नहीं हुई है तो अब क्या हम उपाये करें ऐसा मन में ना सोचे उपाये करते रहें महाद्यों किस उपाये से प्रशन होकर आपकी मनोकामना को पुरा करते हैं बाबा खुद जानता है हमें तो पता नहीं है इसलिए गुरुजी बहुत सारे अएक से अनेक उपाय बताते हैं जिन उपाय को करकर आप बिना किसी गलती के अपनी मनों कामनाओं को पुरा कर सकते हैं चलिए वीडियो सुरुवायत करते हैं स्वाधाते मौधिती ऑफिशल च के लिए तरक्की के लिए जी हां अगर आप किसी जगा इंट्रिवी देकिया है और इंट्रिवी का वापस से कॉल नहीं आया है जोइनिंग का कॉल नहीं आया है तो आप इस उपाय को कर सकते हैं यह विशेश उपाय तरक्की नोकरी प्राप्ति के लिए व्यपाय में आप को क्या करना है आपको लेना है एक लोटा जल और एक दृपा जी हां लेकर आप सिवा ले जाए। सोमवार के दिन सबसे पहले आप सिवलिन के उपर दुरुबा को समर्पित करें करना कैसे आप वीडियो में हुपाय देखकर समझ सकते हैं दुरुबा आपको इस तरीके समझाना है कि दुरुबा के जो रंडी होगी वह जलाधारी की और होगी जहां से जल भेहिके जाता है उस दिसा में मा अस्वसुन्दरी की दिसा में होगी दुर्बा समर्पित करने के बाद आपको एक लोटा साफ जल उसी दुर्बा के उपर एक ही धारा में समर्पित कर देना है और अपनी तरह की उन्नति की कामना करना है श्री शिवाय नमस्तुव्यम मंत्र का जाब करना है ये डोलेशर श्री महापुरण कथा में गुरु जी ने उपाय बताया था जी हाँ और हाँ अगर इस उपाय को आप रोग मुक्ति के लिए करना चाहते हो तो रोग मुक्ति के लिए भी कर सकते हो नंदिश्वर महाद्यों का इस्मरन करते हुए जलका जलको जेल लो और जो रोगिला वेक्ति वरस का आश्मन कर ले तो रोगों से मुक्ति भी मिलती है इस उपाय को कम से कम आप दो या तीन सोंबा करके देखिएगा आपकी मनोकामना यानि कि आपकी तरक की उन्नती व्यापारण वरदी अवश्य होगी ही होगी दूसरा उपाय, इस उपाय को करने से मात्र तीन दिन लगते हैं, कितने दिन? मात्र तीन दिन लगते हैं और आपकी हो वनोकामना पूरी होने लग जाती है तो आपकी कोई भी वनोकामना हो, नोकरी, व्यापार, शिक्र विवाह के लिए, रोगों से मुक्ति के लिए, धन संपता व्रद्दी के लिए, नया मकान खरिदने के लिए, यहीं दिल की कोई वनोकामना है, जो पूरी नहीं हो रही है, तो आप इस उपाय को करके देखिएग का, बाबा दिखाएंगे तीन दिन के अंदर ही आपको समझमे आज आएगा कि आपको किस दिसा में जाना है, कैसा कार्य करना है, और कुण सा कार्य करना है, यहीं वो कार्य आपका पूर्ण हो जाएगा, आप सिवाले जाएंगे, सोंबार की जिन जाएंगे, बहुत लोग बाबा को कनेर का पुष्प समर्पित करते हैं जी हां तो आप सिवाले गए हैं और आपको जलाधारी में कही भी कनेर का पुष्प मिल जाए तो आप यहां उपाय अवश्य करना और एक ही बार करना है जी हां कनेर का पुष्प कैसा होता है आप वीडियो में देख लीजिए इस प्रकार का पुष्प ये बाबो को पहले से चड़ावा पुष्प है, तो आपको चड़ेवे पुष्प से ही उपाय करना है, पुष्प को उठा ले, उठा कर सबसे पहले जला धारी में राइट हेंड तरफ होता है गणेजी का इस्थान, महापर इस्पर्ष कराए, इस् सबसे चोटी बेटी का इस्थान, महापर इस्पर्ष कराए, और पुष्प को उठा ले, चोथा आपको जहां सीवलिंग रखी ही रहती है, महापर इस्पर्ष करना है, इस्पर्ष कराकर उठा ले, पांचवा आपको त्रिशूल में, जी हां, त्रिशूल होता है, त्रिश स्वाय नमस्टु भम बोलते हो श्पर्ष कराकर छटा आपको सिवलेंग की उपर जो मटकी बंदी रेती है जलाधारी की उस पर श्पर्ष करा ना है पर माल लो सिवाले में जलाधारी नहीं बंदी हुई है तो महादयों की पांचो कण्याव जया विशयरा साम्री वारी दोत और देव पांचों गण्यों का नाम लेकर उस पुष्प को सिवलिंग के उपपर समर्पित कर दो यह विशेश मनोकामना पूर्तिक लिए कोई भी मनोकामना आप करके देखिएगा मात्र तीन दिन लगेंगे और वह मनोकामना की पुरी हो ही जाएगी तीसरा उपाय जी हाँ इस उपाय को आपको कम से कम नियम से दो ये तीन सोंबार करना है जी हाँ और मात्र पंदरा दिन लगेंगे और आपकी वह मनोकामना पूरी हो जाएगी महाधेम नहीं सुन रहे बहुत प्यास कर चुके बाब को गौध मना चुके हो पर बाबा नहीं सुन रहे बाबा ने मन कठा कर ले के सुन नहीं नहीं अब तो एक बाली अविशे शुपाय करके देखना क्या करेंगे एक लूटा जल लेकर सिवाले जाना ठीके सिवाले पहुचकर सबसे पहले नंदी जी का जो पाउं उठा वरेता है उस उठेवे पाउं पलने राइट हैंड तरफ आपको लूटा जल भरा कलस लेकर बेट जाना है जी हाँ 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 में कलस पकड़कर नंदी जी जी के राइट हैंड तरफ बेट जाना दो छण के लिए स्री शिवाय नमस्तुब्यम बोलना और महाद्यव का दर्शन करना वहीं से ठीके फिर खड़े हो जाना खड़े होकर जल महाद्यव के सिवलिंग के उपर समर्पित कर देना पूरा की पूरा जल समर्पित कर देना जल समर्पित करके उस खाली पातिर को लेकर वापस आपको नंदी जी के पास आकर बेट जाना है फिर आपको दो छण के लिए स्री शिवाय नमस्तुब्यम मंत्र का जाप करना है और बाबा को निहारना है और अपनी जो भी म अबाबा आपके 15 दिन के अंदर मनोकामना पुरिक कर देते यानि कि नंदी जी महादय को रोज लेकर निकलते प्रदोशकाल में तो बाबा से नंदी जी बोल देते हैं और महादय हमारी पास सुनते ही सुनते हैं चोथा उपाय यहाँ उपाय है रोगों से मुक्ति के लिए जी हाँ बड़ी से बड़ी विमारी हो गई है दवाया बंग नहीं हो रही है कई प्रयाश कर चुके हो कई दवाया खा कर देख लिए पर दवाया असन नहीं कर रहे है यहाँ आप ठीक नहीं हो पारे आप स्वस्त नहीं रहे रहे कोई भी परिशानी सरीर के अंदर चल रहे हैं कभी पीट दद कभी कवर दद कभी गुटना दद कभी चर दद कभी पेड दद कोई ने कोई समस्या रोग आपको घेर रहता है अगर तो आप यहां उपाय हनुमान जी और गतिमान जी का नाम लेकर करिएगा जी दोनों पत्ति पर लाल चंदन की एक-एक बिंदी लगा दे और फिर उन दोनों पत्ति ओपर एक-एक समी पत्र रख ले जी है अच्छा गुरु जी ने विश्य तरीका बताया है कि जब बेल पत्री चड़ाते हैं समर्पित करते हैं तो ध्यान रखे गुठने के स्वरी अंगुठे के पास वाली उंगले का उपयोग बेल पत्री को चड़ाने में नहीं किया जाता है यानि आपको बेल पत्री इस प्रका कर, से बाबा से कहया दे और अपने घर की उद आजाए पांछवा उपआय है घर में बहुत जड़ाल लडाई जगड़े कलेश होता है वाग विवात होता है सास बहु में भाई भाई में बहन भाई में यहीं कि घर में लड़ाई जगड़े कलेश बंदी नहीं हो रहे हैं तो अब धूतेश्वर महाद्यू का नाम लेकर जी हाँ और श्रमभिश्वर महाद्यू का इसमराण करते हुए यह उपाय करना क्या करेंगे आपको लेना है थोड़ा सा सुद्ध गाय देशी गाय का घी जी हां देशी गाई का घी लेंगे और इस घी को लेकर आप सिवाले जाओ सिवाले पहुश कर आपको सबसे पहले जो मा असुक सुन्द्री का इस्थान होता है उस भाब को साफ कर ले स्वक्ष कर ले यानि कि साफ कर ले अच्छे से फूल पत्ती वगरा सब हटा दे हटाने के बाद उस इस्थान पर आपको घी का करना है लेपन जी हां घी का लेपन करना है चित्य उंगली के पास वाली उंगली से करना आए, एक बिंदी भी लगा सकते हैं, लेपन भी लगा ले, लेपन करें, उसके बाद थोड़ा से घी प्राप्ते कर ले, जितना भी आए उतना प्राप्त है, घी प्राप्ते कर ले, प्राप्ते करके उसका टोरी में डख कर लिया घर लाकर दो बिंदी लेफ्ट और राइट हेंड तरब अपने घर के मुख्यों द्वार पर लगा ले एक बंदी भी लगाएंगे तो प्रयाप्त रहेगी ठीक है लगा लेजिए और घर के अंदर आ चाहिए विशेश उपाये घर में शांती रहेगी खुशहाली रहेगी घर में शांती का होना बहुत आउश्यक है तो यहां कुछ विशेश उपाये जो आप इस सोंबार करकर अपनी मनों कामना को पूरी कर सकते हैं आप अपने उप्योग के हिसाब से अपनी होशकता के अनुशार आप एक स्याधिक उपाये भी कर सकते हैं और वीडियो पसंद आती तो और लोगों तक जरूशाद कीजेगा स्रीशिवाई नमस्तुब्यम हरहर महादेव बोल बम का नारा है बाबा एक सहारा है